हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। महँगाई भत्ते यानी डीएनएस अलाउंसेस और डीएनएस रिलीज पर अब जी हाँ, आपका इंतज़ार खत्म हो चुका है। चार परसेंट डी आर डी आर पर चार परसेंट महँगाई भत्ते और महँगाई राहत पर मुहर लगने जा रही है। जनवरी 2021 से इसका ऐलान होगा और जनवरी 2021 से इसका बढ़ा हुआ फ़ायदा आपको मिलने वाला है। तो कर्मचारियों और पेंशन्स के लिए वीडियो बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, इसमें बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल में पहली बार आए, यानी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को हिट करके, इस घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। इसके अलावा आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioner, defence, postal, railway, डाक सभी टाइप के कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। चलिए आपको लेके चलते हैं उस न्यूज़ पर। खबर आ रही है, आप देख सकते हैं जी न्यूज़ की तरफ से, जहां पर 7th पे कमीशन यानी देश के 50 लाख केंद्रीय कर्मचारियों यानी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ और 61 लाख पेंशनर्स के खाते में जल्दी उनको डीआरएस अलाउंसेस का पैसा आने वाला है। केंद्र सरकार ने महंगाई बढ़ो-, महंगाई भत्ते या डीए में बढ़ोतरी करने जा रही है। साथ ही महंगाई राहत डीआर को भी बहाल या रिस्टोर किया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए खुशखबरी है कि ये डबल डोज जनवरी से मिलना शुरू हो सकता है। सरकार ने 4% महंगाई भत्ता बढ़ाया। मीडिया रिपोर्ट्स में ऐसी खबरें आ रही हैं, आप देख सकते हैं इसमें। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार ने महंगाई भत्ता 4% बढ़ा बढ़ाया जाएगा। इससे केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में इजाफा हो सकता है। 4% की बढ़ोतरी के बाद महंगाई भत्ता 17% से बढ़कर 21% हो जाएगा। हालांकि ये भत्ता जनवरी से मिलना शुरू हो सकता है, लेकिन अभी इसका कोई भी आधिकारिक या बोल सकते हैं ऑफिशियली ऐलान अभी तक नहीं किया गया है। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को सरकार के लिए इस आधिकारिक यानी ऑफिशियल बयान ऐलान का बेसब्री से इंतजार है। आगे आप देख सकते हैं इसमें दिसंबर 2020 के आखिरी हफ्ते में सरकार ने विकलांगता यानी डिसेबिलिटी कंपनसेशन सभी कर्मचारियों के लिए जारी रखने का भी ऐलान किया था। अगर वो अपनी सेवा के दौरान अपंग हो जाते हैं तो फिर भी ऑफिस ज्वाइन करते हैं तो उन्हें भत्ता दिया जाएगा। इस आदेश का सबसे ज़्यादा फायदा सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी सीएपीएफ के जवानों जैसे सीआरपीएफ, बीएसएफ, सीआईएसएफ को होगा, क्योंकि ड्यूटी के दौरान उनके ज़्यादा जोखिम होते हैं, क्योंकि उनके काम की प्रकृति ही ऐसी होती है। आगे आप देख सकते हैं इसमें कोरोना की वजह से भक्तों पर लगी थी रोक, लेकिन कोरोना महामारी संकट को देखते हुए सरकार ने अपने कर्मचारियों और पेंशनर्स को 1 जनवरी 2020 से मिलने वाले आदि अतिरिक्त भत्ते को रोक दिया था। व्यय विभाग ने यानी डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर ने एक मेमोरेंडम में बताया कि 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 से मिलने वाले भत्ते की अगली किस्त नहीं दी जाएगी। हालांकि मौजूदा दरों पर DA/DR का भुगतान होता रहेगा। वहीं पर अब 28% महंगाई भत्ता पर देने की मांग जो उठने लगी है। हालांकि खबर है कि केंद्रीय कर्मचारियों और वर्कर्स के संगठन association of employees confederation of central government employees and workers ने वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला निर्मला सीतारमण के सामने मौजूदा सरकारी खजाने का लेखा जोखा रखा है और वित्त मंत्री से गुजारिश की है कि अब सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स को महंगाई भत्ता वर्तमान दर 28% के हिसाब से महंगाई भत्ता दिया जाए। एसोसिएशन ने कहा कि कोविड के दौरान केंद्र सरकार के कर्मचारियों ने पूरे समर्पण के साथ काम किया। ड्यूटी के दौरान कई कर्मचारियों की जान भी चली गई। इन सबको ध्यान में रखते हुए वित्त मंत्री को सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स को उनकी जनवरी 2020 से बकाया सहित महंगाई भत्ता और महंगाई राहत 28% की दर से देना चाहिए। तो अब जो भी इसमें ऑफिशियल अपडेट जल्दी आने वाला है, जो भी आएगा हम आपको अपडेट जरूर कर देंगे। वीडियो अच्छा लाइक करेगा, शेयर शेयर जरूर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.